हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टो माई चानल होपफूली आप सभी लोग अच्छे होंगी तुम्हाई आल यूर फ्रेंट्स आप सभी लोगों ने 68 BPSC Prelims Examination दिया है आप सभी लोग बहुत ही बेसब्री से वेट कर रहे हैं कि 68 BPSC Prelims का रिजल्ट कब आएगा फाइनल एंसर की आ चुका है आप सभी लोगों ने देखा होगा लेकिन आप लोग वेट कर रहे हैं कि प्रिलिम्स का रिजल्ट कब आएगा एक्सपेक्टेट कट अफ क्या होंगे मेंस की प्रिप्रेशन करे या नहीं करे तो सारी बातों की जनकारी इस वीडियो में दूंगी तो आप लोग से रिक्वेस्ट रगा इस वीडियो का आप लोग पूरा देखिएगा और अगर सारी रिकॉर्ट को तोड़ते हुए बहुत हाई कट अफ गया था जर्नल का कट अफ जो था वह 113 गया था कट अफ जो बिल्कुल विश्वास करने लाइक नहीं था इस्टुडेंट्स के सारी उमीदों पर पानी फिर गया था उस टाइम भी एक्सपर्ट से ही अंदले लगा रहे थे कि 1345 के करीब में आपका 67 BPSC का कट अफ जाएगा लेकिन हुआ ऐसा कुछ भी नहीं 68 BPSC में भी कुछ ऐसा ही हाल है और अभी भी ये बता आ जा रहा है कि 91, 92, 93 जनल का कट अफ जाएगा तो माई ओल जेर फ्रेंड्स आप सभी लोगों मैं बता देती हूं कि इतना कम कट अफ नहीं जाएगा आप लोग को मेंस का कॉर्स बेशने के लिए इंसिस्ट किया जा रहा है कि आप लोग इतना कम कट अफ बता कर मेंस का कॉर्स बेश देर लेकिन ऐसा नहीं है इस बार भी कट अफ थोड़ा हाई जाएगा 100 के आसपास में आपको कट अफ देखने के लिए मिलने वाला है मतलब 98, 99 और 102 के बीच में आपका कट अफ रहेगा इतना कम कट अफ नहीं जाएगा 91, 92 अगर ऐसे अगर इतना कम कट अफ अगर बताएगे तो मेरे हिसाब से इतना कम कट अफ नहीं जाने वाला है आप लोग अपना एंसर की तो देख चुके होंगे आप लोग अपने मेंस की प्रिप्रेशन स्टार्ट भी कर दिये होंगे जिन भी कंडिडेट का 100 के आसपास में आपका अगर कट अफ आ रहा है आपका मार्क्स इत 69 के प्रिलिम्स के लिए आप लोग अभी से स्टार्ट कर दीजिए और अच्छी प्रिप्रेशन कीजिए ताकि अभी 69 का तो पता चल चुका है कि कब एक्जाम होने हैं कंबाइंड एक्जाम होने हैं तो आप लोग 68 BPSC में अगर प्रिलिम्स में अगर आपके 100 के आसपास म मांक से तो आप लोग मेंस के तयारी में बिल्कुल लग सकते हैं तो फ्रेंड्स आई होप यह इंफरमिशन यूसफूल होंगे तो चैनल को सब्सक्राब करें बैल आइकन को प्रिस कर देजेगा थैंक्यों सो मच वाचिंग इस वीडियो